हेलो मित्रों, तो बहुत बड़ा कंफ्यूजन है CSEET के अगस्त 2020 के एग्जामिनेशन को कैसे अटेम्प्ट किया जाए, क्योंकि बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस आ रहे हैं आईसीएसआई से। अभी अभी एक मॉक टेस्ट हुआ है और मैंने मेरे स्टूडेंट्स के साथ अभी बात की और उसके बाद मैंने सोचा कि उनको जो प्रॉब्लम्स आ रही है, उनको जो समस्या आ रही है, शायद आपको भी सेम प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ रहे होंगे। तो अगस्त 2020 में जो बच्चे एग्जामिनेशन देने वाले हैं, CSEET की एग्जामिनेशन के लिए अपीयर करने वाले हैं, उनके मन में जो जो क्वेरीज है, जो कंफ्यूजन है, वही क्लियर करने के लिए ये वीडियो हम आपके लिए बना रहे हैं। गौर से देखिएगा, शायद आपकी भी इसमें कोई क्वेरीज होगी तो वो रिजॉल्व हो जाएगी। जैसे कि हम लोग जानते ही है, CSEET की जो अगस्त 2020 में एग्जामिनेशन होने वाली है वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन आप आपके घर बैठे बैठे दे सकते हो। अब बहुत सारे बच्चों के मन में, दिमाग में एक सवाल दौड़ रहा है, सर घर बैठे बैठे एग्जामिनेशन देना है तो कॉपी करना तो बहुत आसान होगा, हम हमारे दोस्तों को लेके बैठ सकते हैं, या सर आपको हम फोन करके क्वेश्चंस पूछ लेंगे, या फोटो निकाल के क्वेश्चन सेंड कर देंगे, आप उसका जवाब दीजिएगा, या there can be an number of queries in your mind. मित्रों, अभी जो बच्चों ने मॉक टेस्ट दी है उससे आपके सारे क्वेरीज के, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको बता दूं। किसी भी प्रकार का गलत काम करने की बार के बारे में अगर आप सोच रहे हो तो बहुत ही <clears throat> गड़, बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। आ, मित्रों, इंस्टीट्यूट का जो सॉफ्टवेयर है बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, यानी अभी जो बच्चों ने मॉक टेस्ट दी है उनसे जो मैंने कन्वर्सेशन किया, इससे हमें प्रतीत हुआ कि इंस्टीट्यूट ने बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर बनाया है टेस्ट के लिए। अभी तो मॉक टेस्ट इंस्टीट्यूट ने आज पहली मॉक टेस्ट कंडक्ट की और दो मॉक टेस्ट कंडक्ट होने वाली, एक ट्वेंटी फोर्थ को कंडक्ट होगी और एक ट्वेंटी सिक्स्थ को कंडक्ट होगी। पहले इसके बारे में बता देते हैं। मित्रों, मॉक टेस्ट देना जरूरी है। अगस्त में जो बच्चे एग्जामिनेशन दे रहे हैं उनके लिए ये मॉक टेस्ट देना मैंडेटरी, यानी मैं तो कहूंगा मैंडेटरी है। क्यों मैंडेटरी है? आप किसी भी क्लास की टेस्ट देने में भी टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। फर्स्ट थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसी भी क्लास की आप कोई भी प्रकार की टेस्ट देने में टाइम वेस्ट मत करो। जब आईसीएसआई टेस्ट कंडक्ट कर रहा है तो स्ट्रेट अवे आपने आईसीएसआई की टेस्ट देनी जरूरी है, मॉक टेस्ट देनी जरूरी है। अब ये क्यों जरूरी है? फर्स्ट थिंग, पहले तो आपके सिस्टम को कॉन्फ़िगरेशन चेक होगा, यानी <clears throat> आपके सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है, आपके कंप्यूटर में, आपके लैपटॉप में अगर कोई दिक्कत है तो तुरंत आपको पता चलेगी, ठीक है। सिमिलरली उसके लिए जो जो ब्राउजर चाहिए वो ब्राउजर आपके पास तुरंत आ जाएगा, आपका सिस्टम चेक हो, हो जाएगा, ठीक है। यानी अभी जो मॉक टेस्ट जिस कंप्यूटर पे आप, जिस कंप्यूटर से आप मॉक टेस्ट देने वाले हो वही कंप्यूटर से आप फाइनल टेस्ट भी देना, वही लैपटॉप से आप फाइनल टेस्ट भी देना। मित्रों, फाइनल टेस्ट के पहले का ये रिहर्सल है, ऐसे समझ लो, ठीक है। सो आपका पूरा हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का सिस्टम जो है वो तीन बार इंस्टीट्यूट चेक करवा के ले रहा है। फाइनल एग्जामिनेशन से पहले तीन बार, यानी जिन्होंने आज की मॉक टेस्ट दी है, ठीक है, वो और दो बार दे सकते हैं। जिन्होंने आज की मिस कर दी है मित्रों, आपके पास अभी भी दो अपॉर्चुनिटीज बाकी है। अगर आपने मॉक टेस्ट दी नहीं होगी तो ये मॉक टेस्ट देना बहुत ही जरूरी है। First thing you need to understand this, ठीक है। सो देखो, इंस्टीट्यूट जो सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रहा है वो किसी भी क्लास वाले के पास नहीं है। हम सब लोग ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट करते हैं। आप लोगों की मैंने तो बहुत सारी, हमारी क्लास ने तो बहुत सारी टेस्ट कंडक्ट की है, आपकी ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट किए हैं बहुत बच्चे ने, मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू बहुत सारी टेस्ट कंडक्ट हो चुकी है। लेकिन इंस्टीट्यूट का जो सॉफ्टवेयर है दैट इज टोटली डिफरेंट, ठीक है। सो आम क्लास, नॉर्मल क्लासेस का जो सॉफ्टवेयर होता है और आईसीएसआई का जो सॉफ्टवेयर होता है वो टोटली अलग है मित्रों। तो <clears throat> हमारे सॉफ्टवेयर से you become comfortable with the online systems, but आपको इंस्टीट्यूट के सॉफ्टवेयर से कंफर्टेबल होना पड़ेगा, क्योंकि 29 अगस्त को आप जो टेस्ट देने वाले हो वो आईसीएसआई के सॉफ्टवेयर से टेस्ट देने वाले हो। तो ये बात को आपको समझना बहुत जरूरी है, इसलिए आपने मॉक टेस्ट देना जरूरी है। बहुत बच्चे डर के मारे मॉक टेस्ट नहीं देते, वो बोलते सर हमारा प्रिपरेशन नहीं हुआ इसलिए हम मॉक टेस्ट नहीं देना चाहते हैं, ठीक है सर, हम फियर ऑफ फेल्योर है हमारे मन में, अगर हम मॉक टेस्ट देते और फेल हो जाते तो एग्जामिनेशन से पहले टेंशन आ जाएगा। ये सब बकवास की बात है, इनको आपके दिमाग से निकाल दीजिएगा। मॉक टेस्ट देना क्यों जरूरी है? क्योंकि आपके सिस्टम का चेकिंग हो सके। आपके पास जो भी हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सिस्टम्स है वो इंस्टीट्यूट की रिक्वायरमेंट के मुताबिक है या नहीं, ये आपको अभी से पता चलेगा, ठीक है। सो एक दिन पहले सारी अरेंजमेंट करना शुरू करोगे एग्जामिनेशन के और बाद में आप ऑनलाइन टेस्ट देने की सोचोगे तो you won't be able to even appear for the exams. So please don't do this mistake. अभी भी दो मॉक टेस्ट बाकी हैं, वो मॉक टेस्ट के लिए अब आपने अपीयर करना मैंडेटरी है। ये सबसे पहला इंस्ट्रक्शन। सेकंड इंस्ट्रक्शन, सर अभी एग्जामिनेशन देते वक्त, ठीक है, जिस रूम में बैठ के हम एग्जामिनेशन देने वाले हैं उस रूम में किसी और का फिजिकल प्रेजेंस चलेगा क्या? क्योंकि हम मदद लेना चाहते हैं, हम एग्जामिनेशन खुद से सॉल्व नहीं करना चाहते, हम एग्जामिनेशन में चीटिंग करना चाहते हैं, ठीक है। So we want to cheat and pass because we are not confident on ourselves. So ये अगर आप सोच रहे हो तो बहुत ही गलत है मित्रों। इंस्टीट्यूट जो है आपका जो लैपटॉप या कंप्यूटर जिससे आप एग्जामिनेशन देने वाले हो उसका कैमरा 360 डिग्री घुमा सकता है। अगर वो घुमाता है और कोई भी अगर पता चल जाता है कि इंस्टीट्यूट को वन परसेंट भी डाउट आ जाता है कि आपके आसपास कोई है, तो every second every minute images capture होता है आपका, यानी जो एग्जामिनेशन दे रहा है, जो स्टूडेंट एग्जामिनेशन दे रहा है उसका और उसके आजू बाजू की चीजों का इमेज कैप्चर, फोटो कैप्चर होकर इंस्टीट्यूट के सिस्टम में सेव हो रहा है।
तो गलती से भी आपके रूम में दूसरा कोई अगर इमेज में, फोटो में आ गया तो इमीडिएटली वहां से आपका, उनका एक चैट कॉर्नर है, उस चैट कॉर्नर में आपको मैसेज आ जाता है और फोटो भी आ जाता है कि इस इस वजह से आपको एग्जामिनेशन देने से रोक दिया गया है, आपको फेल किया गया, व्हाटएवर, वो इमीडिएटली वहां पे मैसेज डिस्प्ले करेंगे। इंस्टीट्यूट के पास एकदम स्ट्रिक्ट राइट्स होता है मित्रों, वो आपके आगे के एक दो एग्जामिनेशन देने से भी आपको रोक सकते हैं अगर आप कोई गलत कदम उठाते हो तो। तो इसके लिए बिल्कुल चीटिंग नहीं करना है। जहां पे आप बैठ के एग्जामिनेशन देने वाले उस हॉल में केवल स्टूडेंट अकेला होना जरूरी है। This is the primary instruction that you need to remember, ठीक है। सो आपके अलावा और कोई नहीं उस रूम में होना चाहिए। इतना ही नहीं मित्रों, कोई और आवाज भी आपके रूम में नहीं आना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल कहीं घर से बैठ के अगर आप एग्जामिनेशन दे रहे हो और आपका रूम किचन के पास है और आपके, आ, आपकी मम्मी आ, गैस पे कुछ बना रही है, कुकर की सीटी बज गई वहां से, वो भी नॉइस कैप्चर हो रहा है। और अभी जिन्होंने मॉक टेस्ट दिया है मित्रों, मॉक टेस्ट में बच्चों को चैट सेक्शन में मैसेजेस आए कि आपके यहाँ ऐसा ऐसा साउंड आ रहा है, so please take care of this thing, ठीक है। फाइनल एग्जामिनेशन में आपका पेपर ही रोक देंगे वो, ठीक है। सो फिजिकल प्रेजेंस तो छोड़ दो, नॉइज भी परमिटेड नहीं है। जा जिस रूम में बैठ के आप एग्जामिनेशन देने वाले हो वहां पे कोई किसी भी प्रकार की नॉइज, किसी भी प्रकार की दूसरे व्यक्ति की फिजिकल प्रेजेंस अलाउड नहीं है, ठीक है। सो आप ऐसे सोचेंगे कि आप लैपटॉप या कंप्यूटर रूम के बीच में रख देंगे, ठीक है, आपके दोस्त को कंप्यूटर के पीछे खड़ा रहने के लिए बोल देंगे और बाद में आप क्वेश्चन जो लाउडली रीड करोगे और वो आपको वहां से आंसर देगा। अगर ऐसा कुछ आपके दिमाग में प्लानिंग है वो भी फेल होने वाला है, क्योंकि माइक्रोफोन्स ऑन रहने वाले हैं। तो आप जो भी यहाँ से बोलेंगे वो वहां पे उनको सुनाई देगा। आपका दोस्त वहां आप, आपको आवाज देके कुछ भी चीज बोलेगा तो उनको सुनाई देगा, ठीक है। सो माइक्रोफोन्स ऑन है, कैमरा ऑन है, तो ना आपकी आवाज वहां निकलनी चाहिए ना किसी और की आवाज आपको आनी चाहिए, ठीक है। सो ये पूरा लॉक हो गया। तो फिजिकल प्रेजेंस किसी का भी नहीं चाहिए। अब सर ये चीजें क्लियर हो गई सर, इसका मतलब रूम में हमने अकेले बैठना है, रूम में किसी और का फिजिकल प्रेजेंस नहीं होना चाहिए, रूम में दूसरा किसी भी प्रकार की नॉइस नहीं होनी चाहिए। सर ये तो बहुत बेहतरीन तरीके से इंस्टीट्यूट ने हमें टैप कर दिया। लेकिन सर समझो हमने रूम, हम जहां पे कंप्यूटर के सामने, लैपटॉप के सामने, कैमरा के सामने हम बैठे हैं और हम आ, समझो कैमरा के सामने से या कंप्यूटर के सामने से उठ के अगर दूसरे रूम में चले जाते हैं, वहां पे अगर किसी के साथ डिस्कशन करके फिर से अगर कंप्यूटर के सामने आके बैठते हैं तो, तो मित्रों कैसे ना वो रियल टाइम कैमरा चल रहा है, तो वो आपकी तस्वीर, यानी जब आप लॉग इन करते हो, देखो सिस्टम ऐसा है, ठीक है, आपने इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे लॉगिन कर दिया, लॉगिन करने के बाद आपकी जो स्टूडेंट है उसकी पिक्चर ली जाती है, वो पिक्चर आपके एडमिट कार्ड के पिक्चर के साथ मैच करवाई जाती है। अगर वो मैच हो रही है तो ही आपको एग्जामिनेशन देने देने के लिए परमिशन मिलेगी। समझो फॉर एग्जांपल हॉल टिकट पे तस्वीर दुष्यंत सर की है और एग्जामिनेशन देने के लिए बैठे है सोपान सर, तो ये अगर स्टार्टिंग में ही मिसमैच आ जाता है ना तो आपको एग्जामिनेशन देने की परमिशन ही नहीं मिलेगी। फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, समझो हॉल टिकट है दुष्यंत सर की, एग्जामिनेशन देने के लिए भी बैठे दुष्यंत सर, लेकिन कुछ देर के बाद दुष्यंत सर उठ के चले गए और उनके जगह मैं आके बैठ गया। सर यानी मैंने एग्जामिनेशन, दुष्यंत सर ने एग्जामिनेशन ऑन करवा दी, ऑन करवाने के बाद पाँच दस मिनट के बाद वो चले गए और उनके जगह मैं आके बैठ गया। मित्रों आपकी रियल टाइम तस्वीर कैच हो रही है, इतना याद रखना, हर एक मिनट में तस्वीर कैच होकर उसका मैचिंग किया जा रहा है। तो गलती से भी अगर आपने ऐसे किया कि अगर आपने आपके जगह पे किसी और को लाके रख दिया तो भी आपको तुरंत वहां से चैट सेक्शन में मैसेज आएगा और आपका एग्जामिनेशन वहीं पे लॉक किया जाएगा। ठीक है। सो <clears throat> यानी बहुत बच्चे सोच रहे थे कि अलग-अलग दिमाग लगाएंगे, आइडिया लगाएंगे और चीटिंग करने की कोशिश करेंगे, तो बिल्कुल ऐसा होना संभव नहीं है, मुमकिन नहीं है। ओके सर, ये भी समझ में आ गया सर। तो इसका मतलब हमारी जगह पे किसी और को हम बिठा नहीं सकते। और सर अगर हम, लेकिन अगर हम रूम से उठ के बाहर जाके किसी और को क्वेश्चन पूछ के आए तो ये चलेगा क्या? बिल्कुल अलाउड नहीं है। आपको पूरे के पूरे दो घंटे, दैट इज 120 मिनट कंप्यूटर के सामने बैठना मैंडेटरी है। कंप्यूटर से स्क्रीन के सामने से उठना अलाउड नहीं है। उठना तो छोड़ दो मित्रों, इमीडिएटली अभी जिन्होंने अभी का जो मॉक टेस्ट दिया है उन बच्चों का, ठीक है, उन बच्चों के साथ मैंने कन्वर्सेशन किया और उनसे मैंने ये सारा फीडबैक लिया है। कम से कम थर्टी फोर्टी, अ, स्टूडेंट्स के साथ बात करने के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मित्रों हो क्या रहा है, अगर समझो कम, ये कैमरा है, ठीक है, इसी, अ, आपके <clears throat> आई लाइन पे ही कैमरा होता है आपका लैपटॉप, यहाँ पे लैपटॉप की स्क्रीन ऐसे है, ठीक है, यहाँ पे लैपटॉप का कैमरा होगा, तो आपकी आंखें बस कंप्यूटर की ओर, जब भी आप क्वेश्चन रीड करोगे आंसर दोगे, ठीक है, तो आपकी आंखें कंप्यूटर की ओर और ही होगी, ठीक है। अगर गलती से भी आपने यहाँ वहां देखा तो इमीडिएटली चैट सेक्शन में मैसेज आता है कि आप कहाँ देख रहे हो, ठीक है। सो इसका मतलब आपके जो आई कांटेक्ट है वो कंप्यूटर के स्क्रीन के साथ ही होना चाहिए, कहीं और भी नहीं। यानी जो बच्चे नीचे कैलकुलेटर या पेन पेपर से कैलकुलेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो कैलकुलेशन करने के लिए जब आप, आपकी आंखें नीचे झुकेगी तो इमीडिएटली आपका हेड जो है वो कैमरा के सामने आ जाता है एंड इमीडिएटली जो वहां चैट सेक्शन में वो आपसे पूछते हैं आप नीचे क्या कर रहे हो। इसका मतलब you are not even permitted to look downwards, आपको कंटिन्यूअसली स्क्रीन की ओर ही देखना है। सो, इतना strict way of conducting examination है, ठीक है। ओ सर, तो इसका मतलब हम जो सोच रहे थे कि थोड़ी बहुत चीटिंग कर लेंगे, ऐसे कर लेंगे, नीचे बुक्स वगैरह रखेंगे, ऐसा कुछ भी अलाउड नहीं है, ठीक है। अब बात आई लॉजिकल रीजनिंग में, क्या हम कैलकुलेटर्स का इस्तेमाल करना अलाउड है क्या सर? लॉजिकल रीजनिंग के पेपर के लिए कैलकुलेटर का इस्तेमाल करना बिल्कुल अलाउड नहीं है। You are not at all permitted to use calculators. तो सर फिर लॉजिकल रीजनिंग का पेपर कैसे सॉल्व करें? मित्रों मुझे पता है <clears throat> बहुत जगह हमें कैलकुलेटर्स की जरूरत पड़ती है, थोड़े लेंदी कैलकुलेशंस होते हैं, तो इसकी वजह से हम वो ओरली सॉल्व नहीं कर पाएंगे मित्रों। लेकिन ऐसे बड़े वाले क्वेश्चंस या डिफिकल्ट वाले क्वेश्चंस आपको इंस्टीट्यूट पूछने नहीं वाली।
जो क्वेश्चन पूछेगी, ठीक है, वो बहुत सिंपल कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन होंगे जो आप ओरली कैलकुलेट करके सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। सो बी रेस्ट एश्योर्ड, कैलकुलेटर नहीं भी अगर आपके साथ है तो भी आप ओरली क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। लेकिन सर एटलीस्ट पेन पेंसिल तो चाहिए सॉल्व करने के लिए, पेन पेंसिल वो भी अलाउड नहीं है। You are not permitted to use calculator, you are not permitted to use paper, pen, pencil, nothing, ठीक है। आपको बस स्क्रीन के सामने देख के एग्जामिनेशन देना है। सर लेकिन ऐसा क्यों, ये तो अत्याचार है, हम हम थोड़ी ना शकुंतला देवी है सर की क्वेश्चन रीड करके बस दिमाग के अंदर कैलकुलेशन कर दिया और आंसर निकाल दिया। हाँ, इंस्टीट्यूट आईसीएसआई ने शकुंतला देवी के पिक्चर को बहुत ही सीरियसली लिया होगा, लेकिन हम तो शकुंतला देवी जैसे हैं नहीं सर, इमीडिएटली आंसर तो दे नहीं पाएंगे। तो व्हाट टू डू सर, हमें पेन पेपर की जरूरत पड़ेगी मित्रों। लेकिन क्या करें, इंस्टीट्यूट ने ये घर से आपको जो पेपर अटेम्प्ट करने की परमिशन दी है, इसके वजह से इंस्टीट्यूट ऐसे सोचता है अगर आपको पेपर यूज करना अलाउ किया तो पेपर पे आप फार्मूलाज वगैरह रेडीली लिख के रखोगे, ठीक है, और रेडीली लिख के रखोगे तो क्वेश्चन आने के बाद चीटिंग होने की संभावना है। इसलिए न पेन, न पेपर, न कैलकुलेटर, किसी भी चीज का इस्तेमाल करना अलाउड नहीं है। One more thing, mobiles use करना बिल्कुल ही अलाउड नहीं है। आजू बाजू के रेडियस में बिल्कुल मोबाइल मत रखिएगा, गलती से भी मोबाइल मत रखिएगा। बहुत लोग दिमाग लगाएंगे कि मोबाइल पे फोटो लेंगे, क्वेश्चन का फॉरवर्ड करेंगे, दोस्त से आंसर पूछेंगे, क्लिक करेंगे, बिल्कुल ऐसे गलत फहमी में मत रहना, ठीक है। बहुत बड़ी रिस्क आप आपके करियर के साथ लोगे। देना है तो एग्जामिनेशन सीरियसली दीजिएगा, नहीं तो बिल्कुल मत दीजिएगा। अगली अटेम्प्ट है नवंबर तक प्रिपरेशन आराम से कीजिएगा और उसके बाद एग्जामिनेशन दीजिएगा, लेकिन किसी भी प्रकार की चीटिंग करने की बिल्कुल कोशिश मत कीजिएगा। आईसीएसआई ने बहुत ही अच्छा ख्याल रखा है, चीटिंग ना हो इस चीज का, और इसके बावजूद अगर आप चीटिंग करने की कोशिश करते हो तो बहुत वाट लग जाएगी, ठीक है। सो ना वॉइस सेंसर्स हैं, ठीक है, देन फोटो लिया जाता है आपका, स्क्रीनशॉट लिया जाता है आपके स्क्रीन का, आपका फोटो लिया जाता है। सो किसी भी प्रकार की चीटिंग मत करना। अपार्ट फ्रॉम दैट, एग्जामिनेशन में बैठते वक्त आपको सिर्फ और सिर्फ एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ लेके बैठना अलाउड है, ठीक है। You are permitted to take ID card as well as admit, sorry ID proof as well as admit card with you. इसके अलावा यानी आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी है आपके पास या लाइसेंस आप आपके पास रखिएगा, खास करके आधार कार्ड रखिएगा आईडी प्रूफ के लिए। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, हाँ आधार कार्ड, लेकिन उसके ऊपर आपकी फोटो अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो आधार कार्ड की और आपकी फोटो अगर मिसमैच होगी तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। सो पैन कार्ड चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आधार कार्ड चलेगा। ओके <clears throat> स्कूल का आईडी कार्ड वगैरह लेके बैठना अलाउड नहीं है, ठीक है। सो और आईसीएसआई का एडमिट कार्ड लेके बैठना है। आपके जगह किसी और को मत बिठाइए। हम शक्ल <clears throat> हाँ, अगर हम शक्ल <coughs> एक्सक्यूज मी, अगर हम शक्ल है, आपके जैसे ही दिखने वाला वाला अगर कोई है तो उसको टैप करने के लिए आईसीएसआई ने क्या किया है वो तो मैं बता नहीं पाऊंगा। अगर जुड़वा भाई बहन है और वो एग्जामिनेशन के लिए बैठ रहा है तो उससे रिलेटेड क्या प्रावधान है इसके बारे में अभी तक मुझे कोई आइडिया नहीं है।
उसके लिए बायोमेट्रिक सिस्टम वगैरह कुछ है नहीं, यानी थंब इंप्रेशन वगैरह देना है वगैरह ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। तो that might be a loophole. आपका अगर कोई जुड़वा भाई बहन है उसको अगर आप बिठा दिए और वो एग्जामिनेशन लिख रहा है तो संभव है, नहीं तो इसके अलावा कोई भी संभावना नहीं है। आईसीएसआई का बहुत ही फुल प्रूफ सिस्टम है ये, ठीक है। सो मित्रों, इसके अलावा अगर आपको कोई हेल्प चाहिए होगी हमारे से, कोई क्वेरीज होगी जिसके बारे में अगर आपको कुछ सवाल पूछने हैं अगस्त अटेम्प्ट, अगस्त 2020 के एग्जामिनेशन के लिए, तो please feel free to communicate. <clears throat> नीचे दिए गए नंबर्स पे, टेलीफोनिक नंबर्स पे आप कॉल कीजिएगा, हमें पूछिएगा, बिल्कुल हम आपकी सहायता करेंगे, ठीक है। एक लास्ट इंस्ट्रक्शन <clears throat> आप सभी के लिए, चीटिंग मत करना और मॉक टेस्ट देना भूलना नहीं। अभी आप किसी भी क्लास की <coughs> कोई भी टेस्ट मत दीजिए, सिर्फ और सिर्फ आईसीएसआई की मॉक टेस्ट देने में फोकस कीजिएगा, ठीक है। ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट और कुछ करंट अफेयर्स से रिलेटेड इंस्टीट्यूट क्वेश्चन पूछ रही है, उससे रिलेटेड मैं वीडियोस अपलोड करूंगा, ठीक है, जहां पे सिर्फ और सिर्फ लेटेस्ट करंट अफेयर्स कवर होंगे मित्रों, क्योंकि करंट अफेयर्स के पर्टिकुलर टॉपिक में <clears throat> आ, कुछ यानी करंट अफेयर्स में कुछ इंस्टीट्यूट रिसेंट करंट अफेयर्स के ऊपर क्वेश्चंस पूछ रही है जो आपके सिलेबस में नहीं है, एक दो क्वेश्चन ऐसे बाहर से पूछ रही है, तो उसके लिए मैं कुछ वीडियोस बना के आपके साथ शेयर करेंगे, ठीक है। सो ये वीडियोस आप हमारे यूट्यूब चैनल पे फॉलो करते रहिएगा, वहां से मिल जाएंगे, नहीं तो ICan Academy के मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहीं पे भी आपको ये वीडियोस मिलेंगे। Thank you very much and all the best.